नमस्ते बच्चों, आज हम इस वीडियो एक प्रश्न के साथ शुरू करेंगे। प्रश्न यह है कि भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? शायद सभी जानते होंगे कि हमारा राष्ट्रीय खेल हॉकी है। एक जमाना था जब दुनिया के सबसे बेहतरीन हॉकी टीम भारत का था। भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक में आठ स्वर्ण पदक जीते थे। बहुत सारे ऐसे हॉकी खिलाड़ियों ने भारत में जन्म लिया है जो दुनिया के ही सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी माने जाते थे। उनमें से एक था श्री धनराज पिल्लई, जो लंबे समय तक भारतीय हॉकी टीम का कप्तान था। आज हम जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं वो उनके साथ लिए गए एक साक्षात्कार यानी इंटरव्यू का संपादित अंश है। पाठ का नाम है Sangharsh ke karan mei tunukmizaaj ho gaya धनराज। अब देखिए पाठ का पहला पेज। हॉकी के सुप्रसिद्ध खिलाड़ी धनराज पिल्लई जब 35 वर्ष के हो गए, उनका एक साक्षात्कार विनीता पांडे ने लिया था। इस साक्षात्कार का संपादित अंश यह हम दिया जा रहा है। That means when the famous hockey player Dhanraj Pillay turned 35, उनका एक साक्षात्कार विनीता पांडे ने लिया था। Means he was interviewed by Vinita Pandey. इस साक्षात्कार का संपादित अंश यहां दिया जा रहा है। So here is the edited portion of that interview. See the first question. Vinita, Khadki Pune की तंग गलियों से लेकर मुंबई की हिरानंदानी पवई कॉम्प्लेक्स तक आपका सफर बहुत लंबा और कष्टसाध्य रहा है। उस सफर के बारे में कुछ बताएं। So children, this first question is about the success of Dhanraj Pillai that he achieved in his life. So Vinita Pandey, he asked this question in such a way that Khadki, it is not Khidki. In the textbook it is given as Khidki, but the correct word is Khadki. It is the name of a place in Pune. Okay, so Khadki Pune की तंग गलियों से लेकर मुंबई के हिरानंदानी पवई कॉम्प्लेक्स तक आपका सफर बहुत लंबा और कष्टसाध्य रहा है। आपका सफर, सफर, सफर का मतलब है यात्रा, यात्रा मतलब जर्नी। ओके, सो कहां से कहां तक, पुणे की तंग गलियों से लेकर means from the narrow streets of Pune और मुंबई के हिरानंदानी पवई कॉम्प्लेक्स तक। So now you are living in such a posh flat in Mumbai. Okay, but you are born in such a, uh, narrow street in Pune, but now you are living in such a posh flat in Mumbai. Okay, so this journey, it was so lamba, lamba matlab it was so long journey and वो कष्टसाध्य है means it was very difficult to achieve. Okay, उस सफ़र के बारे में कुछ बताए means now you please tell something about that journey. Okay, so now the meaning of this question is you please tell something about the success of your life. Now the answer from Dhanraj. बचपन मुश्किलों से भरा रहा। हम बहुत गरीब थे। मेरे दोनों बड़े भाई हॉकी खेलते थे। उन्हीं के चलते मुझे भी उसका शौक हुआ, पर हॉकी स्टिक खरीदने तक की हैसियत नहीं थी मेरी, इसलिए अपने साथियों की स्टिक उधार मांगकर काम चलाता था। वो मुझे तभी मिलती जब वे खेल चुके होते थे। उसके लिए बहुत धीरज के साथ अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता था। मुझे अपनी पहली स्टिक तब मिली जब मेरे बड़े भाई को भारतीय कैंप के लिए चुन लिया गया। उसने मुझे अपनी पुरानी स्टिक दे दी। वो नई तो नहीं थी, लेकिन मेरे लिए बहुत कीमती थी, क्योंकि वो मेरी अपनी थी। मैंने अपनी जूनियर राष्ट्रीय हॉकी सन 1985 में मणिपुर में खेली। तब मैं सिर्फ 16 साल का था। देखने में दुबला पतला और छोटे बच्चे जैसा चेहरा। अपनी दुबली कद काठी के बावजूद मेरा ऐसे दबदबा था कि कोई मुझसे भिड़ने की कोशिश नहीं करता था। मैं बहुत जुझारू था, मैदान में भी और मैदान से बाहर भी। 1986 में मुझे सीनियर टीम में डाल दिया गया और मैं बोरिया बिस्तरा बांधकर मुंबई चला आया। उस साल मैंने और मेरे बड़े भाई रमेश ने मुंबई लीग में बेहतरीन खेल खेला। हमने खूब धूम मचाई। इसी के चलते मेरे अंदर एक उम्मीद जागी कि मुझे ओलंपिक के लिए नेशनल कैंप से बुलवा जरूर आएगा, पर नहीं आया। मेरा नाम 57 खिलाड़ियों की लिस्ट में भी नहीं था। बड़ी मायूसी हुई, मगर एक साल बाद ही ऑलविन एशिया कप के कैंप के लिए मुझे चुन लिया गया। तब से लेकर आज तक मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। So children, this was the answer given by Dhanraj Pillai about his successful life as a hockey player. So he said that बचपन मुश्किलों से भरा रहा means my childhood, बचपन, बचपन मतलब my childhood, it was full of मुश्किलों, मुश्किलों मतलब difficulties. Okay, और हम बहुत गरीब थे, means we were बहुत गरीब थे, गरीब मतलब poor people. Okay, और मेरे दोनों बड़े भाई हॉकी खेलते थे। So he said that both my elder brothers used to play hockey. Okay, उन्हीं के चलते मुझे भी उसका शौक हुआ। So I got the शौक, शौक मतलब I got the interest to play this hockey from my elder brothers. पर हॉकी स्टिक खरीदने तक की हैसियत नहीं थी मेरी, But he already said that he belongs to a poor family. That is why he could not buy a hockey stick. Even though he had some interest in playing this hockey, so he could not buy a hockey stick. Okay, इसलिए so that अपने साथियों की स्टिक उधार मांग कर काम चलाता था. So I used to play hockey. How? I used to borrow the hockey stick from my friends. Okay, वो मुझे तभी मिलती जब वे खेल चुके होते थे. But though I was borrowing from them, I was getting the stick only then when they finish playing. Okay, इसके लिए बहुत धीरज के साथ अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता था. So for that, I had to इंतजार करना पड़ता था, means I had to wait with lot of Dheeraj. Meaning of धीरज मतलब with lot of patience. Okay, और अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता था, means I had to wait for my बारी. बारी मतलब for my turn. Okay, और मुझे अपनी पहली स्टिक तब मिली जब मेरे बड़े भाई को भारतीय कैंप के लिए चुन लिया गया. So I got my own hockey stick when my बड़े भाई, my elder brother, उसको भारतीय कैंप के लिए चुन लिया गया. So when he was elected for the Indian national hockey camp, then I got my own hockey stick. Okay, उसने मुझे अपनी पुरानी स्टिक दे दी. So how I got the new stick? Actually, it was not a new stick, but, uh, my brother, when he got selection for the national camp, then he gave me his old hockey stick. Okay, then वो नई तो नहीं थी. Actually, it was not a new one. लेकिन but मेरे लिए बहुत कीमती थी. But it was very precious for me, क्योंकि because वो मेरी अपनी थी, because that was my own. So till that time, I was borrowing the hockey stick from my friends, but this was the time when I got the, um, when I got my own hockey stick. Okay, then मैंने अपनी जूनियर राष्ट्रीय हॉकी सन 1985 में मणिपुर में खेली. So he said that I played my first junior national hockey game. Okay, so in 1985 it was in Manipur. Okay, so तब मैं सिर्फ 16 साल का था, means during that time I was only 16 years old. देखने में दुबला पतला और छोटे बच्चे जैसा चेहरा, means I was looking so weak and छोटे बच्चों जैसा चेहरा, means my face was like a small child. Okay, then अपनी दुबली कदकाठी के बावजूद मेरा ऐसा दबदबा था कि कोई मुझसे भिड़ने की कोशिश नहीं करता था. So when I played this national junior hockey game, during that time I was looking like a small boy, I was looking like a weak boy, but, uh, इसके बावजूद, मीनिंग ऑफ के बावजूद मतलब डिस्पाइट, ओके, सो अपनी दुबली कद काठी के बावजूद मतलब despite my small size I was so dominant. Okay, मेरा ऐसा दबदबा था, मीनिंग ऑफ दबदबा मतलब I was so dominant so that कोई मुझसे भिड़ने की कोशिश नहीं करता था.
भिड़ना, भिड़ना मतलब फाइट। ओके, सो मुझसे भिड़ने की कोशिश नहीं करता था, मतलब nobody try to fight with me. Okay, so मैं बहुत जुझारू था। So about his character, he said that मैं बहुत जुझारू था। जुझारू मतलब competitive. Okay, so I was very competitive. Then मैदान में भी और मैदान से बाहर भी, not only in the ground, even the outside the ground, I was very competitive. Okay, so he said one example also. So उन्नीस सौ छियासी में, that means in 1986, मुझे सीनियर टीम में डाल दिया गया। So I was selected to the senior hockey team और मैं बोरिया बिस्तरा बांधकर मुंबई चला आया। So then I came to Mumbai. उस साल मैंने और मेरे बड़े भाई रमेश ने मुंबई लीग में बेहतरीन खेल खेला। Means that year I played in Mumbai League along with my elder brother Ramesh. Okay, so we played well और हमने खूब धूम मचाई। Means uh, in fact we rocked. Okay, और we both rocked. Okay, इसी के चल, चलते मेरे अंदर एक उम्मीद जागी कि मुझे ओलंपिक के लिए नेशनल कैंप से बुलवा जरूर आएगा। So though we played well, so there was such a hope in my mind that I will be selected for the Olympic hockey team. Okay, पर नहीं आया, but I did not get the call from the, uh, the team. मेरा नाम सत्तावन खिलाड़ियों के लिस्ट में भी नहीं था। Means uh, my name was not included even in the list of 57 players. Okay, then uh, बड़ी मायूसी हुई। Meaning of मायूसी is उदासी. उदासी मतलब I was so sad because uh, I had such a wish that I will be selected because I played well, but when I was not selected, then I was a lot of, I was very sad. Okay, then मगर एक साल बाद ही ऑलविन एशिया कप के कैंप के लिए मुझे चुन लिया गया। But after one year I was selected for Allwyn Asia Cup. Okay, then तब से लेकर आज तक मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। So that day onwards, so आज तक, आज तक मतलब टिल now मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। Means I did not turn back. Okay, so this was the answer which was given by Dhanraj Pillay about the success uh, of him as a hockey player. Now see the next question from Vinita Pandey. Vinita, आपका विद्यार्थी जीवन कैसा रहा? अपने स्कूल के दिनों से आपकी किस प्रकार की यादें जुड़ी है? So this question is about his school days. Okay, so the question is आपका विद्यार्थी जीवन कैसा रहा, means how was your school life. अपने स्कूल के दिनों से आपकी किस प्रकार की यादें जुड़ी है, means what type of memories do you have about your school days. Now the answer, Dhanraj, मैं पढ़ने में एकदम फिसड्डी था।
किसी तरह दसवीं तक पहुंचा, मगर उसके आगे तो मामला बहुत कठिन था। एक बात कहूं, अगर मैं हॉकी खिलाड़ी न होता तो शायद एक चपरासी की नौकरी भी मुझे न मिलती। आज मैं बैचलर ऑफ साइंस या आर्ट्स भले ही न हो, पर गर्व से कह सकता हूं कि मैं बैचलर ऑफ हॉकी हूं, हंसते हुए। और मेरी शादी के लिए आप मुझे मास्टर ऑफ हॉकी कह सकते हैं। सो ही सेड that मैं पढ़ने में एकदम फिसड्डी था। फिसड्डी मतलब नालायक, मीन्स it's not worthy और लेसी। ओके, सो मैं पढ़ने में एकदम फिसड्डी था मतलब I was so lazy in my studying. Okay, और किसी तरह दसवीं तक पहुंचा, mean somehow I reach till दसवीं मतलब टेंथ, मगर बट उसके आगे तो मामला बहुत कठिन था। But after that this मामला, this case, this matter was very difficult for me. Okay, और एक बात कहूँ, means shall I tell you one thing, अगर मैं हॉकी खिलाड़ी न होता तो शायद एक चपरासी की नौकरी भी न मुझे मिलती, मुझे न मिलती। Okay, so if I was not a hockey player, अगर मैं एक हॉकी खिलाड़ी न होता मतलब if I was not a hockey player, then एक चपरासी की नौकरी भी मुझे न मिलती, means I would not have got even a peon job. आज मैं बैचलर ऑफ साइंस या आर्ट्स भले ही न हो, पर गर्व से कह सकता हूं कि मैं बैचलर ऑफ हॉकी हूं। Okay, so now today I am not a graduate. Okay, I don't have any degrees like Bachelor of Science और बैचलर ऑफ आर्ट्स. ओके, लेकिन गर्व से कह सकता हूँ, means I can proudly tell you that मैं बैचलर ऑफ हॉकी हूँ। I am a bachelor of hockey. Okay, हंसते हुए actually was a joke. And और मेरी शादी के लिए आप मुझे मास्टर ऑफ हॉकी कर सकते हैं, means for my wedding you can introduce me as bachelor of, sorry, ma- master of hockey. Okay, so here he said that even though I don't have such a uh, big or high degrees, now I am such a uh, great player in hockey. That is why you can tell me or you can introduce me as a, a master of hockey. Okay.